cryptocurrency एक सतोशी नाकामोतो नामक अज्ञात व्यक्ति या लोगों के समूह द्वारा बनाई गई थी। cryptocurrency का उद्देश्य पारंपरिक मुद्रा की तुलना में विनिमय का एक ऐसा सुरक्षित माध्यम प्रदान करना है, जो किसी व्यक्ति का अपनी मुद्रा को सुरक्षित बनाए रखने की क्षमता पर निर्भर करता है। नकली cryptocurrency बनाना सैद्धांतिक रूप से असंभव है और इसको लंबे समय तक सुरक्षित रखना बहुत आसान है। इसके अलावा, cryptocurrency पारंपरिक मुद्राओं की तुलना में छोटी मात्रा में आसानी से विभाज्य हो सकती है। हम आपको बताएँगे कि cryptocurrency कैसे अस्तित्व में आई, इसकी अवधारणा के भविष्य के अनुप्रयोग, इसके साथ संभावित समस्याएँ और पारंपरिक मुद्राओं के साथ इसकी तुलना क्या है। cryptocurrency निर्माण वर्ष 2008 में हुआ, जब एक रहस्यमय कंप्यूटर प्रोग्रामर ने सतोशी नाकामोतो के छद्म नाम का उपयोग करते हुए एक पेपर प्रकाशित किया, जिसमें बताया गया कि कैसे एक नेटवर्क में डिजिटल रूप से मुद्रा का आदान प्रदान और स्थानांतरित किया जा सकता है। दो महीने बाद जनवरी 2009 में पहली cryptocurrency bitcoin अस्तित्व में आई और खनन माइनिंग की प्रक्रिया शुरू हुई। माइनिंग cryptocurrency लेन देन को सत्यापित करने और उन्हें एक सार्वजनिक खाता बही में जोड़ने की प्रक्रिया है ताकि उन्हें दोहरे खर्च से रोकने के लिए प्रमाणित किया जा सके। इस मुद्रा की नवीनता और मार्केट में मांग की कमी के कारण कई वर्षों तक पारंपरिक मुद्रा के साथ आदान प्रदान नहीं किया जा सका था। जब क्रिप्टो मार्केट 2010 में शुरू हुई तो इसने कोई सरकारी निरीक्षण या नियम न होने के कारण जल्द ही प्रतिष्ठा अर्जित कर ली। लेकिन जब बाजार में मुद्रा का ये नया रूप आम होना शुरू हुआ तो सरकारों ने भी ध्यान देना शुरू कर दिया। चाइना और अन्य सरकारों ने अपने देशों में cryptocurrency तक पहुंच की अनुमति देने से इनकार करके इसके व्यापार को प्रतिबंधित करने का प्रयास किया। 2017 के अंत तक 1000 से अधिक क्रिप्टोकरेंसियां खरीद के लिए उपलब्ध थीं। यह cryptocurrency की लोकप्रियता के कारण है, जो अब दुनिया भर में फैल चुकी है। bitcoin कैसे विकसित होगा? bitcoin cryptocurrency का पहला उदाहरण जरूर है, लेकिन यह अपनी तरह का अकेला कॉइन नहीं है। cryptocurrency के कई और रूप उपलब्ध हैं, जिनमें से हर एक अलग समस्या के लिए एक अलग समाधान का प्रतिनिधित्व करता है। कुछ विचारों को मुद्दों के समाधान के रूप में प्रस्तावित किया गया है, जैसे सेंसरशिप, ऑनलाइन सेवाओं या खरीदारी के लिए भुगतान आदि। cryptocurrency का उद्देश्य मुद्रा के पारंपरिक रूपों की जगह लेना नहीं है, बल्कि इसका उद्देश्य विनिमय के एक वैकल्पिक माध्यम के रूप में कार्य करना है। जैसे जैसे अधिक लोग cryptocurrency का उपयोग करना शुरू करेंगे, इसकी मांग बढ़ती जाएगी। इस तरह समय के साथ इसके मूल्य में वृद्धि होगी क्योंकि प्रचलन में सिक्के की मात्रा स्थिर रहती है। अलबत्ता बटा हावेवर, cryptocurrency के मूल्य में उतार चढ़ाव होने के कारण यह निर्धारित करना मुश्किल है। संभावित भविष्य में अवधारणा के अनुप्रयोग। cryptocurrency एक अपेक्षाकृत नई अवधारणा है और अधिकांश लोगों को यह भी नहीं पता कि यह असल में क्या है। हालाँकि इसमें पैसे के भुगतान और अंतरण में क्रांति लाने की क्षमता है। मिसाल के तौर पर क्रिप्टो का उपयोग विकेंद्रीकृत तरीके से धन हस्तांतरित करने के लिए किया जा सकता है, जिसमें प्रमुख बैंकों या सरकारों की भागीदारी नहीं होती है।
उनका उपयोग कॉलेज ट्यूशन या इस जैसे दूसरे भुगतान करने के लिए भी हो सकता है, वे भी बिना किसी प्रक्रिया शुल्क या भुगतान के लिए बैंक खातों को लिंक करने के। कुछ कंपनियां नए प्रकार की मुद्रा बनाने के लिए पहले से ही इस तकनीक को लागू करने पर काम कर रही हैं। cryptocurrency के सैद्धांतिक उपयोग में पारंपरिक मुद्रा के साथ समस्याओं को ठीक करना शामिल है, जैसे लेन देन, जालसाजी और मुद्रास्फीति पर नजर रखने में असमर्थता। संभावित समस्याएं। cryptocurrency के निर्माण के साथ कई संभावित समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। एक प्रमुख मुद्दा यह है कि cryptocurrency को सरकारों या बैंकों द्वारा विनियमित नहीं किया जाता है, जिससे यह शोषण की चपेट में आ सकता है। मिसाल के तौर पर एक हैकर क्रिप्टो एक्सचेंज में सेंध लगा सकता है और cryptocurrency चोरी कर सकता है। यह अधिनियम एक प्रकार की भाग दौड़ शुरू कर सकती है, जिससे लोग घबराकर अपनी क्रिप्टो बेचेंगे। क्रिप्टो बाजार में पाई जाने वाली सबसे बड़ी समस्याओं में क्रिप्टो बाजार में पाई जाने वाली सबसे बड़ी समस्याओं में हैकिंग सबसे आगे है। 2017 में कई एक्सचेंज हैक किए गए और अकेले इसी तरह लगभग डॉलर दो बिलियन के बराबर cryptocurrency चोरी कर ली गई। इसके बाद अमरीकी सरकार ने एक रिपोर्ट जारी की जिसमें कहा गया है कि तमाम क्रिप्टो का 30 परसेंट से अधिक एक्सचेंजों या वॉलेट से हैक या चोरी किया जा चुका है। एक और मुद्दा यह है कि बहुत से लोग cryptocurrency को उपयोग करने में मुश्किल और भ्रमित समझते हैं। उदाहरण के लिए 2018 के शुरू में दक्षिण कोरिया ने cryptocurrency व्यापार में अनाम बैंक खातों के उपयोग पर प्रतिबंध लगाई। नतीजतन इस देश में cryptocurrency एक्सचेंजों को लेन देन संसाधित करते समय वास्तविक नामों का उपयोग करना आवश्यक था। इसका मतलब यह हुआ कि केवल वे लोग ही लेन देन में भाग ले सकते थे जिनके पास पहले से बैंक खाते मौजूद थे। bitcoin को अक्सर विनियमन की कमी और गुमनामी के कारण मनी लॉन्ड्रिंग बटा काला धन हस्तांतरण करने में उपयोग किया जाता है। cryptocurrency यूं भी औसत व्यक्ति के लिए बहुत भ्रमित करने वाली अवधारणा है, जिसके कारण कम लोग इसका उपयोग करते हैं। पारंपरिक मुद्रा की तुलना। cryptocurrency पारंपरिक मुद्रा के समान है, जिसमें इसका उपयोग वस्तुओं और सेवाओं के आदान प्रदान के माध्यम के रूप में किया जाता है। लेकिन cryptocurrency और पारंपरिक मुद्रा के बीच एक बड़ा अंतर यह है कि cryptocurrency केंद्रीय बैंक या सरकार पर निर्भर नहीं करती है। सभी लेन देन एन्क्रिप्टेड होते हैं, जिससे उन्हें हैक करना कठिन हो जाता है। और cryptocurrency अपनी विकेंद्रीकृत प्रकृति के कारण पारंपरिक मुद्रा की तुलना में तेज लेन देन की अनुमति देती है। cryptocurrency पारंपरिक मुद्रा से इस वजह से अलग है कि इसकी आपूर्ति मूल रूप से सीमित है। इसे छोटी इकाइयों में भी विभाजित किया जा सकता है, जो उपयोगकर्ताओं के लिए संभालना आसान होता है। निष्कर्ष। cryptocurrency एक नई अवधारणा है जो भविष्य में पैसे का उपयोग करने के तरीके को करने कर सकता है। हालांकि यह बताना बहुत मुश्किल है कि लंबी अवधि में हमारी अर्थव्यवस्था के लिए cryptocurrency.